दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे, अगर आपका account IRCTC rail connect application के अंदर है और आप यहां पर अपना पासवर्ड भूल चुके हैं तो आप अपने IRCTC rail connect application के अंदर अपना पासवर्ड कैसे फॉरगेट करेंगे, कैसे आप अपना एक नया पासवर्ड बनाएंगे। इस वीडियो के अंदर हम आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में बताएंगे कि कैसे आप एक अपना नया पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं इस तरीके से ये एप्लीकेशन ओपन हो जाती है। यहाँ पर मिल जाता है आपको ओके, आप इसे ओके कर दीजिए और जैसे आप इसे ओके करेंगे तो आपके सामने IRCTC इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, तो यहाँ पर मिल जाता है आपको लॉगिन, आप इस लॉगिन के ऑप्शन पर टच करें। जैसे आप इस लॉगिन के ऑप्शन पर टच करेंगे इस तरीके से आपके सामने पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको यूजर नेम और पासवर्ड डालना होता है और लॉगिन पर क्लिक करना है तो आपका अकाउंट यहाँ पर लॉगिन हो जाता है। बट यहाँ पर आपको आपका पासवर्ड नहीं पता है और आपका यूजर नेम, आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल आईडी, इसमें से आपको कोई भी एक पता है तो आसानी से अपना यूजर नेम यानी कि अपना पासवर्ड आप एक नया बना सकते हैं, फॉरगेट कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, तो यहीं पर आपको एक छोटा सा देखने को मिलेगा फॉरगेट अकाउंट डिटेल्स, आप इस पर टच कर दीजिए। जैसे आप इस पर टच करेंगे थोड़ा सा वेट करिए, आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर देखने को मिलेगा enter IRCTC user name, अपना यूजर नेम डाल सकते हैं या अपना ईमेल आईडी डालेंगे या अपना मोबाइल नंबर डालेंगे, जो भी आपको पता है वो आप यहाँ पर डालेंगे। यहाँ पर आपको एक कैप्चा देखने को मिलेगा, ये कैप्चा आप यहाँ पर डालेंगे। जिस प्रकार से टाइप है उस प्रकार से यहाँ पर टाइप करेंगे। जैसे कि यहाँ पर बी है, उसके बाद एट द रेट है, उसके बाद सेवन सेवन, उसके बाद स्मॉल डी और यहाँ पर कैपिटल वी। तो मैंने यहाँ पर यहाँ पर जैसा कैप्चा है वैसा मैंने डाल दिया है। यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर हम डाल देते हैं। जैसे अपना मोबाइल नंबर आप डाल देंगे उसके बाद नेक्स्ट के इस ऑप्शन पर टच कर देना है। जैसे आप इस पर टच करेंगे थोड़ा सा आप वेट करिए, आपके सामने इस तरीके से पेज आ गया। अब यहाँ पर मिल जाएगा ओके, आप इस पर टच कर दीजिए। जैसे आप इस पर टच करेंगे तो आपके मैसेज में एक ओटीपी आया होगा। आपको क्या करना है कि आपको अपना मैसेज ओपन करना है। अगर ओपन नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको मिल जाएगा आपका ओटीपी। और अगर आपको यूजर नेम नहीं पता है तो आपके इसी मैसेज में आपका यूजर नेम सेंड कर दिया गया है। जैसा कि देखने को मिलेगा यूजर नेम और ये आपका यहाँ पर यूजर नेम है और ये आपका ओटीपी है। तो यहाँ से आप ओटीपी को देख लीजिए। जैसा कि यहाँ पर ओटीपी आया हुआ है साठ तेईस पैंतीस, तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर डाल देंगे अपना ओटीपी। मैंने यहाँ पर अपना पासवर्ड बना लिया है। और एक बात को आपको याद रखना है कि आपके नोटिफिकेशन में जो अभी आपका यूजर नेम मिला हुआ है वो अपना यूजर नेम यहाँ पर डाल देंगे और अपना ओटीपी यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद एक अपना पासवर्ड बना लेंगे और वही पासवर्ड नीचे डाल देंगे। यहाँ पर जो भी कैप्चा लिखा हुआ है आप इस पर टच करके ये कैप्चा आप डाल देंगे। तो जैसे कि हम इस पर टच करेंगे और ये कैप्चा हम इस तरीके से फिलअप कर देते हैं जिस प्रकार से यहाँ पर ये कैप्चा लिखा हुआ है।
उसके बाद यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करिए, यहाँ पर आ जाएगा कंग्रेचुलेसन, यहाँ पर आ जाएगा योर पासवर्ड चेंज सक्सेसफुल। हमारे पास मैसेज भी आ चुका है कि हमारा पासवर्ड चेंज हो गया है। उसके बाद यहाँ से आप ओके कर दीजिए और ओके करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम डाल देना है, जो आपका यूजर नेम अभी आपके नोटिफिकेशन में आया था ये आपको पता होगा। और जैसे आप यहाँ पर अपना यूजर नेम डाल देते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपने जो अभी पासवर्ड बनाया है वो अपना पासवर्ड डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ये कैप्चा मिल जाएगा, ये आप यहाँ पर डाल देंगे और लॉगिन पर टच करेंगे। तो हम यहाँ पर अपना डिटेल्स फिलअप करते हैं। मैंने यहाँ पर सारा डिटेल अपना डाल दिया है। उसके बाद लॉगिन पर टच करिए। जैसे आप लॉगिन पर टच करेंगे, थोड़ा सा वेट करिए, आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि आपका अकाउंट यहाँ पर वेरीफाई होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा मोबाइल नंबर और मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो आप यहाँ पर डाल दीजिए। यहाँ पर आ जाएगा आपका ईमेल आईडी और ईमेल आईडी पर एक ओटीपी आएगा, वो आप यहाँ पर डाल दीजिए। तो यहाँ पर मिल जाएगा सेंड, आप इस पर क्लिक करिए तो आपके मोबाइल नंबर पर अभी एक ओटीपी सेंड किया गया है। यहाँ पर सेंड करिए तो आपके ईमेल आईडी पर एक ओटीपी सेंड किया गया है। जैसा कि हम ओके करेंगे तो हमारे ईमेल आईडी पर अभी एक ओटीपी आ जाएगा। दोनों ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है, यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर का, यहाँ पर अपना ईमेल आईडी का, और यहाँ से आपको वेरीफाई पर टच कर देना है, वेरीफाई यूजर पे। जैसे आप वेरीफाई यूजर पर टच करेंगे, यहाँ पर आ जाएगा O T veri O T P verification successful for the user, आपके इस यूजर नेम पर यहाँ से आपको ओके कर देना है। जैसे आप इसे ओके करेंगे उसके बाद आपका अकाउंट यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो ये होता है प्रोसेस जहाँ से आप अपने IRCTC application का पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।